तो वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग सीखेंगे problem based on locus of straight line, मतलब locus के क्वेश्चन जो स्ट्रेट लाइन के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। तो एक बार फिर से क्विकली रिकॉल करते हैं locus. locus के बारे में मैंने क्या बताया था? The path followed by a moving point under certain given conditions. तो जैसे मैंने रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट के वक्त में बताया था, ए और बी दो फिक्स्ड पॉइंट है, ये मूविंग पॉइंट है और ये ऐसे मूव कर रहा है, ये जहां भी जा रहा है ए और बी से इक्वल डिस्टेंस पर है। तो ये पॉइंट पी का पाथ क्या होगा? तो पाथ का नाम नहीं पूछेगा, हमेशा इक्वेशन पूछेगा तुमसे। और कुछ एक स्पेशल केसेज में उसका नाम भी है, जैसे अगर पी ए और पी बी से इक्वल डिस्टेंस पर है तो ये हमेशा ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा। Got it? अब जैसे मान लो ये एक फिक्स्ड पॉइंट है और ये मूविंग पॉइंट है, तो ये मूविंग पॉइंट इस फिक्स्ड पॉइंट से हमेशा इक्वल डिस्टेंस पर है। तो ये टू डी में ये जिस पाथ को फॉलो करेगा उसका equation f of x y होगा। और ये जो एक्स वाई है, मतलब ये जो मूविंग पॉइंट है, ये इस मैथमेटिकल रिलेशन को फुलफिल करेगा। जो भी इसका इक्वेशन ऑफ locus आएगा तो X Y, F of x Y, x Y का जो भी ऑर्डर्ड पेयर है वो हमेशा इसको सेटिस्फाई करेगा। तो इस केस में अगर ये फिक्स्ड पॉइंट वन वन है, फिक्स्ड डिस्टेंस थ्री है, तो इसका मतलब ये एक सर्कल का इक्वेशन रिप्रेजेंट करेगा। और locus के लिए मैंने अब बता रखा है, यहाँ डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दोगे तो O P equals to three, O P square equals to three square. तो ये क्या आएगा, x minus one square plus y minus one square equals to nine. तो ये सारी बातें हम ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखे हैं रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट के लेक्चर में, और जिन बच्चों ने अभी तक नहीं देखा है पहले जाके उन ले-, उस लेक्चर को देखो। तो इसमें हमने ये बताया था वेरिएबल पॉइंट के कोऑर्डिनेट को x y alpha beta h k ये सब एज्यूम कर लो, और जो गिवन कंडीशन है उसको आइडेंटिफाई करो और उसके बेसिस पर locus का इक्वेशन फाइंड आउट करो। ठीक है, तो एक बार क्विकली इस इंफॉर्मेशन को देख लो जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर एक्सप्लेन किया था locus के बारे में। ठीक है, अब इस पे कुछ एडिशनल क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। locus होता क्या है, locus के इक्वेशंस क्या होते हैं, वो सब ऑलरेडी हर एक चैप्टर में मोर और लेस डेफिनेशन सेम है, बट उस पर लगने वाला कंडीशन जो है वो डिपेंड करता है। जैसे रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट में डिस्टेंस फार्मूला, सेक्शन फार्मूला लग रहा था, स्ट्रेट लाइन में rectangular coordinate plus straight line के कॉन्सेप्ट्स लगेंगे, फिर सर्कल चैप्टर में locus आएगा, फिर पैराबोला में आएगा। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर हम लोगों को मूविंग पॉइंट का पाथ फाइंड आउट करना है गिवन इंफॉर्मेशन के बेसिस पे। तो अब आओ पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, O is the origin and Q is a variable point on x square equals to four y. तो रफली मैंने प्लॉट कर लिया, मान लो ये कोई कर्व है, पैराबोलिक कर्व है x square equals to four y. तो अभी स्ट्रेट लाइन पढ़ रहे हो तो इससे फर्क नहीं पड़ता है जो कर्व का नाम क्या है, पैराबोलिक है कि क्या है, बस ये जानो ये एक टू डिग्री कर्व है। तो ओरिजिन इसको सेटिस्फाई कर रहा है, O is the origin. अब कह रहा है इसके ऊपर ओरिजिन के अलावा Q एक पॉइंट है, Q एक वेरिएबल पॉइंट है। वेरिएबल पॉइंट मतलब इस कर्व पे लाई करने वाला पॉइंट है, हर वक्त वेरी कर रहा है। तो मान लो ये Q है, तो Q फिलहाल यहाँ था, यहाँ आया तो Q1 बन गया, यहाँ आया तो Q2 बन गया। ओरिजिन से Q, Q को ज्वाइन करो या ओरिजिन से Q1 को ज्वाइन करो, ओरिजिन से Q2 को ज्वाइन करो, तो तुम देख रहे हो ये लेंथ हर वक्त वेरी करेगा। तो इसका जो मिड पॉइंट होगा वो भी हर वक्त वेरी करेगा। तो इसका मिड पॉइंट जो होगा वो किस पाथ को फॉलो करेगा, मुझे उसका एक क्वेश्चन निकालना है। क्वेश्चन क्लियर हो गया क्या करा है क्वेश्चन? तब इसके लिए अप्रोच क्या लेंगे वो देखो। तो मेरे पास है x square equals to four y, ये कर्व है, ओरिजिन मेरा जीरो कॉमा जीरो है और Q मेरा ये वेरिएबल पॉइंट है। वेरिएबल पॉइंट का कोऑर्डिनेट एच के ले लो या एक्स वाई ले लो। अब ओ क्यू का मिड पॉइंट चाहिए मुझे, तो मिड पॉइंट आया, Q is a variable point, ठीक है, तो मुझे mid point of O Q चाहिए। तो एक काम करो, मुझे locus of mid point of O Q चाहिए, तो एक काम करो, यहाँ दूँ Q का कोऑर्डिनेट यहाँ पैरामीटर के फॉर्म में ले लेते हैं। मेरे पास x square equals to four y है, तो मैंने यहाँ x का वैल्यू अल्फा रखा तो y का वैल्यू कितना हो जाएगा, अल्फा स्क्वायर बाई फोर। अब मुझे इसका मिड पॉइंट का locus चाहिए, ठीक है, तो मैंने यहाँ पर h लिखा, तो h कितना आएगा, अल्फा बाई टू, k कितना आएगा, alpha square by alpha by two, k कितना आएगा, alpha square by four plus zero by two, alpha square by eight. अब इसको एलिमिनेट कर दो, इसको एलिमिनेट कैसे करोगे, तो जहां अल्फा है वहां टू एच रख दो। तो इस रिजल्ट में अल्फा की जगह टू एच रख दिया मैंने, सिंप्लीफाई करोगे क्या मिलेगा, तो ये मिलेगा four h square by eight, so h square by two यानी h square equals to two k. So locus of M h comma k will be x square equals to two y. Got it? तो इसका मिड पॉइंट जिस पाथ को फॉलो करेगा उसका इक्वेशन ऐसा आएगा, ठीक है। अगर तुमने यहाँ पर पैरामेट्रिक कोऑर्डिनेट नहीं लिया तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैंने इस कर्व के ऊपर लाई करने वाला एक रैंडम पॉइंट ऑप्ट कर लिया, A comma B. A comma B इसको सेटिस्फाई कर रहा है x square equals to four y को, इसका मतलब a square equals to four b तो है ही। ओ और क्यू का मिड पॉइंट ले लो तो एच क्या आ जाएगा ए बाई टू और के कितना आ जाएगा बी बाई टू। तो ए का वैल्यू टू एच, के का बी का वैल्यू टू के, ए और बी का वैल्यू यहाँ पुट कर दो, ठीक है। तुम्हें ये ध्यान में रखना है जो एक्स्ट्रा वेरिएबल होता है उसे एलिमिनेट करना होता है। फाइनल आंसर एच के और कांस्टेंट में आता है। तो ए स्क्वायर कितना आएगा, four h square equals to eight of k, so h square equals to two k. तो locus of, locus of M h comma k will be x square equals to two y, ये तुम्हारा आंसर आ जाएगा, ठीक है बच्चे। Okay, now everyone try second question. Video pause करो, अब सेकेंड क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। सेकेंड क्वेश्चन क्या कर रहा है, let a two comma minus three and b minus two comma one be the vertices of a triangle ABC. If the centroid of this triangle moves on the line 2x plus 3y equals to 1, find the locus of vertex C. ये कह रहा है तुम्हारा क्वेश्चन। तो वीडियो पॉज करो और बनाना स्टार्ट करो। ओके, अटेम्प्ट कर लिया तो आंसर लिखूं मैं। तो locus ऑफ वर्टेक्स सी का answer two h plus three k equals to nine, मतलब two x plus three y equals to nine आ रहा होगा तुम लोगों का, ठीक है। जिसका नहीं आया वो बच्चे यहाँ देखो, सॉल्यूशन देखो। तो ये एक ट्रायंगल मैंने कंस्ट्रक्ट किया ए बी सी। ए का वर्टेक्स है two comma minus three, B का है minus two comma one. C का मुझे locus चाहिए, locus of third vertex, locus of the vertex C. तो सी का कोऑर्डिनेट एच कॉमा के लिया और कह रहा है इसका सेंट्रॉइड इस लाइन पर लाई कर रहा है।
तो सेंट्रॉइड मैंने यहाँ पर ले लिया x कॉमा वाई, इस लाइन का इक्वेशन मैंने ले लिया two x plus three y equals to one. तो अब चीज़ें काफ़ी आसान दिख रही हैं। सीधे x इक्वल्स टू लिखो two minus two plus h by three, तो मुझे यहाँ से x का वैल्यू h बाई थ्री निकल के आया। सिमिलरली y क्या आएगा, minus three plus three plus k upon three, y का वैल्यू k बाई थ्री निकल के आया। अब ये x और y इससे सेटिस्फाई करेगा, तो टू एक्स की जगह h बाई थ्री रख दो, y की जगह k बाई थ्री रख के सिंप्लीफाई करो, what you will get finally, two x plus three y equals to nine, h के जगह x, k के जगह y। This is locus of vertex C. ठीक है, अब वीडियो पॉज करो तुम लोग और थर्ड क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। तो वीडियो पॉज करके थर्ड क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। तो देखो वीडियो पॉज करने के बाद थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ो, देखो क्या डेटा दिया हुआ है तुम्हें, और फिर इससे शुरुआत कैसे करेंगे। तो करा straight line L through the origin meets these two parallel line. तो तुम्हें कैसे पता चला पैरेलल लाइन है? तो भैया इसका स्लोप सेम दिख रहा है एट पी एंड क्यू, ठीक है, and through P and Q two straight lines L1 and L2 drawn parallel to 2x minus y and 3x plus y equals to 5 respectively. अच्छा, intersected at R, तो मुझे locus of R find out करना है। ठीक है, तो देखो अब इस क्वेश्चन का शुरुआत कैसे करोगे। तो इसको मैं रफली प्लॉट कर लेता हूं। तो मेरे पास x plus y equals to one ये एक लाइन है, और ये लाइन है x plus y equals to three। अब इसने इसको कट किया वन कॉमा ज़ीरो पे, ये कट किया ज़ीरो कॉमा वन पे, ये कट किया थ्री कॉमा ज़ीरो पे, ये है ज़ीरो कॉमा थ्री। अब कह रहा है एक स्ट्रेट लाइन ओरिजिन से पास कर रहा है, ये ओरिजिन है, तो ओरिजिन से पास करने वाले लाइन का general equation y equals to m x होता है, ये तो पता है तुम्हें। तो ये लाइन L है, ये लाइन इसको कट किया P और Q पर, तो y equal to m x और इसको सॉल्व करो। अब तो जहाँ y है वहाँ एम एक्स लिखा, x की value one by one plus m आया, तो p का कोऑर्डिनेट आ गया one by one plus m, q का कोऑर्डिनेट आया m by m plus one. इसी तरह यहाँ पर q का कोऑर्डिनेट आया three by m plus one और यहाँ आया three m by m plus one. P और q का कोऑर्डिनेट निकल गया। अब तुम्हारे क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन क्या कह रहा है, अब ये कह रहा है जो यहाँ से अब P से, क्योंकि ये पॉइंट वेरिएबल है, ये लाइन वेरिएबल है, y equal to m x है, अलग अलग स्लोप पे ये अलग अलग पॉइंट्स आएगा। जैसे मान लो m चेंज किया तो पॉइंट चेंज हो जाएगा, वापस से स्लोप चेंज किया तो P और Q का लोकेशन चेंज हो जाएगा, समझ रहे हो। तो अब कह रहा है जो P से दो स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो, मतलब P से एक लाइन और Q से एक लाइन। तुमने इस वेरिएबल पॉइंट P से एक लाइन ऐसे ड्रॉ किया मान लो, और ये लाइन इसके पैरेलल ड्रॉ किया, मतलब इस लाइन का स्लोप दे दिया है तुम्हें कितना, टू। इसी तरह Q से एक लाइन ड्रॉ करो तो slope of line L two, दूसरा लाइन इसके पैरेलल है तो इसका स्लोप माइनस थ्री दे दिया। अब ये वाला लाइन मीट कर रहा है आर पर, तो मुझे locus ऑफ आर चाहिए, क्योंकि ये पॉइंट वेरिएबल है तो इससे पास करने वाला लाइन भी वेरिएबल होगा, तो ये पॉइंट भी मूव करेगा, वेरी करेगा, तो मुझे इसका पाथ का इक्वेशन चाहिए। अगेन वेरी सिंपल लॉजिक, मुझे पॉइंट मालूम है, स्लोप मालूम है, पहले एल वन और एल टू का इक्वेशन तो निकाल लूँ और उसमें जो एक्स्ट्रा वेरिएबल एम है उसको एलिमिनेट कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले पी क्यू निकाल चुका हूँ, अब मैं यहाँ से इक्वेशन ऑफ एल वन निकालता हूँ, line one. Equation of line L one क्या होगा, तो लाइन वन का equation y minus y one equals to slope, इसका स्लोप कितना आया था, ये गिवन लाइन का इक्वेशन क्या था, टू एक्स माइनस वाई, हाँ तो इसका स्लोप टू है, तो slope of L one two x minus one by m plus one.
इसको सिंप्लीफाई करो, it will be y minus two x minus one is minus three upon m plus one. इसका इक्वेशन वन लिख दिया इसको। Now we are going to find equation of line L two. Equation of line L two क्या है? It passes through Q and having slope minus three. Equation of L2 का equation y minus three m by m plus one equals to minus of three x minus three by m plus one, ऐसा कुछ आएगा। इसको सिंप्लीफाई कर दो, this will look like y plus three x minus three is six by m plus one. अब यहाँ से m plus वन एलिमिनेट कर दो, तो या तो यहाँ से m plus वन की वैल्यू निकालो एक्स वाई के रिस्पेक्ट में, या यहाँ से निकालो दूसरे में रख दो, नहीं तो दोनों को डिवाइड कर दो। Now from equation one and two eliminate m. For this we are going to divide equation one by equation two. तो ये क्या आएगा, y minus two x minus one divided by y plus three x minus three. So this gives you, divide करोगे तो यहाँ पर क्या मिलेगा, माइनस थ्री अपॉन सिक्स। ठीक है, तो सिंप्लीफाई किया मैंने तो ये रिजल्ट माइनस हाफ आ गया, यही तुम्हारा locus हो गया। So x minus three y plus five equals to zero is the required equation of locus. तो एच के मतलब मैंने यहाँ जो रिजल्ट लिखा था y minus y one, तुम इसको k माइनस दिस वन लिख सकते हो, यानी इस पॉइंट को एच के या एक्स वाई कैरी करो, एक ही बात है। मैंने सीधे एक्स वाई यूज किया, तुम यहाँ एच के यूज कर सकते थे। तो आई होप ये समझ में आ गया होगा थर्ड पॉइंट का इलस्ट्रेशन, थर्ड क्वेश्चन का इलस्ट्रेशन। Got it? Okay. तो जब कभी भी locus का क्वेश्चन मिले तो सबसे पहले तो क्वेश्चन को विजुअलाइज करने की कोशिश करो, कह क्या रहा है, पॉइंट मूव कैसे कर रहा है और उसके लिए कंडीशंस क्या-क्या लगाना है। और इसमें देखो बेटा, प्रैक्टिस करने से ही अच्छे से कॉन्फिडेंस आएगा locus में, ठीक है। अब आओ अगला क्वेश्चन कह रहा है if the sum of the distances of a point from two perpendicular lines in a plane is 1, prove that its locus is a square. ठीक है, तो देखो यहाँ इंफॉर्मेशन कम है तो मैं यहाँ दो परपेंडिकुलर लाइन एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ऑप्ट कर लूँ।
ठीक है, अब पॉइंट तो कहीं भी रह सकता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो या सेकंड में हो या थर्ड में हो या फोर्थ में हो। तो मैंने मूविंग पॉइंट एच के लिया और इस मूविंग पॉइंट की खासियत क्या है, एक्स एक्सिस से इसका डिस्टेंस परपेंडिकुलर डिस्टेंस और वाई एक्सिस से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस का सम वन है। तो यहाँ से इसका डिस्टेंस को के लिख दिया मैंने और डिस्टेंस कांट भी निगेटिव, तो मॉड लगा दिया, ये मॉड एच हो गया। अब तुम्हारे क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन क्या दिया है, mod h plus mod k is one, so locus of P h comma k will be mod x plus mod y equals to one. तो अब ये किसका इक्वेशन है, तो mod x plus mod y equals to one, इसका ग्राफ प्लॉट करोगे तो ये स्क्वायर का इक्वेशन होता है। गॉट इट? कैसे, तो वो देख लो। तो mod x plus mod y equals to constant, in fact इसको लाइन ऑफ थिंकिंग के तरीके से इस्तेमाल भी कर सकते हो। If you have given mod x plus mod y equals to k, k greater than zero, तो इसका ग्राफ हमेशा स्क्वायर बनाएगा। कैसे? तो तुम एक काम करो, मॉड हटा दो, तो ऐसे टोटल चार लाइंस बनेंगे। पहला line x plus y equals to k लो, कब? जब x greater than zero, y greater than zero, तो x positive y positive, तो ये फर्स्ट लाइन दिया, फर्स्ट लाइन दिया तो इस डोमेन के रिस्ट्रिक्शन पे ऐसा आया। अब तुम यहाँ x पॉजिटिव y नेगेटिव लो, फिर x नेगेटिव y पॉजिटिव लो, फिर दोनों नेगेटिव लो, तो यहाँ टोटल चार लाइन बनेंगे। पहला लाइन ये, दूसरा ये, तीसरा ये और चौथा लाइन ये। इन चारों लाइन को जब कंस्ट्रक्ट करोगे, ठीक है, तो ये एक स्क्वायर बन जाएगा। स्क्वायर थोड़ा विकलांग हो गया, इसको ठीक कर दो, मतलब ड्राइंग कर लेना, ड्राइंग मेरा अच्छा नहीं है, कॉन्सेप्ट शुड बी इम्पोर्टेंट। ये आ गया के कॉमा ज़ीरो, ये आ गया ज़ीरो कॉमा के, ये हो गया माइनस के कॉमा ज़ीरो, ये हो गया ज़ीरो कॉमा माइनस ऑफ के। ठीक है, अब इसका लेंथ क्या आएगा, रूट टू के, तो स्क्वायरिंग कर दो, स्क्वायरिंग करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू के स्क्वायर।
ये एरिया आ जाएगा इसका, अगर एरिया पूछा तो। तो ये ध्यान रखना, mod x plus mod y equals to k रहा तो ये हमेशा स्क्वायर देगा। अब इसी में तुम्हें constant a x plus constant b y equals to k दे दिया, तो फिर ये चार लाइन कंस्ट्रक्ट करके देख लेना क्या बन रहा है, रोम्बस है, रेक्टेंगल है, क्या है। गॉट इट? तो आई होप फोर्थ समझ में आ गया होगा। अब तुम लोग वीडियो पॉज करो और फिफ्थ क्वेश्चन ट्राई करो। अब इसके बाद तुम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो ध्यान से और अटेम्प्ट करो। देखो क्या इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। The area of the triangle formed by the intersection of a line parallel to x axis and passing through P H comma K, ठीक है, with the line y equal to x and x plus y equals to 2 is 4h square, find the locus of point P। तो ठीक है, तो मैंने एक मूविंग पॉइंट एज्यूम कर लिया, ठीक है, तो line parallel to x axis है, ये x plus y equals to 2 है और ये y equals to x है, ठीक है। अब ये लाइन एक मूविंग पॉइंट h comma k से पास कर रहा है, ठीक है, और x axis के पैरेलल है, तो इस लाइन का इक्वेशन क्या होगा, y equals to k, इसका इक्वेशन क्या होगा, x plus y equals to 2, और इसका इक्वेशन होगा y equals to x। ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन मिलके ये एक ट्राइंगल कंस्ट्रक्ट किया और इस ट्राइंगल का एरिया दिया हुआ है फोर एच स्क्वायर, ठीक है। तो अब सबसे पहले इन सब का वर्टाइसेस निकाल लो आसानी से। तो इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या निकल, क्या निकल के आएगा, ये, ये तो हो जाएगा y equals to x, so you can say this is k comma k और h comma h। यहाँ पर y equals to k है तो y equals to k है तो x का वैल्यू कितना आ जाएगा, 2 माइनस k, और इन दोनों को सॉल्व करो तो ये पॉइंट वन कॉमा वन आया। तो पॉइंट्स पता चल गया। तो अब area of this triangle you have given, area is four h square. अब एरिया कैलकुलेट करो, एरिया क्या आ जाएगा, half of k comma k comma one, one one one, two minus k comma k, four h square.
तो भिगोऊँगी ना वाला उसमें भिगोना।
अब डिटर्मिनेंट एक्सपेंड करने आता है, ठीक है, तो एक्सपेंड करो, देखो सिंप्लीफाई होके कट पिट के ये बचना चाहिए।
उसमें भिगो।
So k equals to plus minus 2h plus 1. So you can say locus of PH comma K is Y equals to two x plus one और y equals to two x minus two x plus one, ठीक है, ये बचना चाहिए locus. Okay, now come to next question. A variable line passes through the point B two comma five, intersect the lines this at P and Q. Okay, अब देखो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में सबसे पहले हमारे पास इंफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है, एक वेरिएबल लाइन पास कर रहा है टू कॉमा फाइव से और इंटरसेक्ट द लाइन, तो ये दो लाइन को मल्टीप्लाई करके लिख दिया है। आगे पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन में डिटेल से इस तरह का इक्वेशन देखेंगे। तो फिलहाल मिडिल टर्म स्प्लिट करो, तो इसको जब फैक्टराइज करोगे तो two x square minus of कितना आ जाएगा, four x y minus of x y plus two y square. तो ये क्या है, यहाँ से टू एक्स कॉमन लो तो x minus of two y, यहाँ से माइनस वाई कॉमन लो, x minus two y, simplify करोगे you will get x minus two y two x minus y equals to zero. अब ऐसा करने से तुम्हारे पास दो स्ट्रेट लाइन मिला, एक लाइन मिला L one equals to zero और दूसरा लाइन मिला L two equals to zero. तो एक लाइन आया तुम्हारे पास x minus two y equals to zero और दूसरा लाइन आया two x minus y equals to zero, ठीक है। इसका मतलब एक आया y equals to two x. तो अब मैं सीधा सीधा इसको लिख देता हूँ यहाँ से, जो मेरे पास ये दो लाइन आया, एक आया सीधा सीधा y equals to two x और दूसरा लाइन का इक्वेशन सीधा सीधा मैंने लिख दिया y equals to x by two. तो ये आया y equals to x by two और ये अनदर लाइन है जिसका इक्वेशन मैंने लिया y equals to two x. अब कह रहा है ये एक वेरिएबल लाइन है। वेरिएबल लाइन क्यों है? क्योंकि ये एक पॉइंट, ये r कॉमा h एक वेरिएबल पॉइंट है, इससे पास कर रहा है और साथ ही साथ ये टू कॉमा फाइव से भी पास कर रहा है। तो मैंने एज्यूम किया ये इसके साथ थीटा एंगल बना रहा है, गॉट इट। तो अब ये वेरिएबल लाइन इन दोनों लाइन को कट किया P एंड Q पर, और तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन दिया है B to P, B to Q and B, B R, ये एच पी बना रहा है। तो इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पर अब कंक्लूजन क्या निकलेगा वो देखो। तो मैंने एज्यूम किया let B P is nothing but R one, B R is nothing but R two, B Q is nothing but R three, then coordinates of, then the coordinates of, coordinates of P comma R comma Q will be, तो P का coordinate symmetric form of the line से क्या निकल के आएगा बच्चे? तो coordinates of P will be 2 plus R1 cos theta. Rough diagram है, you can take minus R one cos theta भी, कोई इशू नहीं है, अपवर्ड या डाउनवर्ड यहाँ अभी मैटर नहीं कर रहा है, तुम चाहो तो माइनस लेके भी कैरी करो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। और ये आ जाएगा 5 plus R one sine theta. Similarly Q क्या आएगा? Q आ जाएगा 2 plus R three cos theta and 5 plus R three sine theta. And R का कोऑर्डिनेट क्या होगा? R का कोऑर्डिनेट होगा 2 plus R two cos theta, 5 plus R two sine theta. Got it? तो इसका मतलब हम यहाँ से ये कंक्लूड कर सकते हैं जो P जो है इस लाइन के ऊपर लाई कर रहा है तो P का कोऑर्डिनेट इसको सेटिस्फाई करेगा इस लाइन को। So can I say P lies on y equals to 2x. This gives you the information, जहाँ y है वहाँ 5 plus R one sine theta लिख दो, जहाँ x है वहाँ 2 plus R one cos theta लिख दो। और ऐसा करने से मुझे आर वन का वैल्यू पता चल गया which is two one by two cos theta minus of sine theta. इसको इधर भेजो, यहाँ से आर वन कंक्लूड करो। Similarly Q lies on y equals to x by 2, तो अब यहाँ y की जगह रख दो 5 plus R three sine theta and half of 2 plus R three cos theta. ऐसा करने से फायदा क्या मिला तुम्हें? तो you will get R three is eight upon cos theta minus two sine theta. तो यहां से ये आर थ्री कंक्लूड हो गया। ठीक है बच्चे, अब r जो है वो h कॉमा k है, तो ये कोऑर्डिनेट h के इक्वल है और ये k के इक्वल है। तो can I से h is 2 plus R two cos theta and k is 5 plus R two sine theta. तो यहाँ से h minus two by R two is cos of theta, k minus five by R two is sine theta. Got it? तो मैं अब यहाँ से मेरे पास आर वन दिया हुआ है, तो मैं one by R one calculate करूँ, रेसिप्रोकल ले लूँ इस बॉक्स से, तो this will be two cos minus of sine, इसका रेसिप्रोकल ले लूँ तो one by R three will be cos minus two sine theta upon eight. ठीक है, तो अब यहाँ से अब देखो तुम लोग यहाँ पर अब कॉस और साइन की वैल्यू ये वाली पुट कर दो। मैनुपुलेशन ध्यान देना, ये बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है। ठीक है, इसको मैंने इक्वेशन वन समझा, इसको इक्वेशन टू समझा, इक्वेशन वन एंड टू में कॉस और साइन की वैल्यू रखो तुम। तो one by R one is two, cos theta की जगह मैं h minus two upon R two रख दूं और साइन थीटा की जगह k minus five upon R two. अब मैंने दोनों तरफ आर टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ऐसा करने से फायदा क्या मिला, R two by R one we will get two times of h minus two minus k minus of five. Simplify this, two h minus k minus four plus five is one. This is R two upon R one. Similarly one by R three is, ठीक है, similarly one by R three is one by eight cos theta, cos की वैल्यू रखो h minus two by R two minus of one by eight sine theta की वैल्यू रखो k minus five by R two. फायदा, अब जब तुम यहाँ दोनों तरफ आर टू से मल्टीप्लाई करोगे तो you will get R two by R three is h minus two k plus eight upon eight.
यहाँ तक क्लियर है? अब तुम्हारे क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है, ध्यान से देखो। क्वेश्चन में ये बोला है जो B P B R B Q are in H P, इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ जो R one R two R three are in H P, so R one R two R three are in H P. अगर ये एच पी में है तो its reciprocal will be in A P, are in A P. और अगर ये ए पी में है तो this will be two by R two equals to one by R one plus one by R three. दोनों तरफ आर टू से मल्टीप्लाई कर दो, you will get R two by R one plus R two by R three. और तुमने अभी अभी R two by R one and R two by R three का वैल्यू निकाला है एच के में। फाइनली जाके एच के और कांस्टेंट में रिलेशन आया, क्योंकि एक्स्ट्रा वेरिएबल साइन कॉस था यहाँ, तो उसे एलिमिनेट करना जरूरी था। देखो ये कट पिट के seventeen H minus ten K equals to zero आ रहा होगा। So we can say locus of R H comma K is seventeen x minus ten y equals to zero. Got it? Okay. Now everyone try to solve question number 7. Again video pause करो और सेवेंथ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश करो।